Hello everyone, Vmaa Cooking में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आपके लिए लाई हूँ gajar mooli ka achar की रेसिपी। यहाँ मैंने चार मूली तीन गाजर लिया है, जिसको हल्का छीलकर धो लिया है और इसका पानी सूखने पे डेढ़ डेढ़ इंच के साइज में काट लेंगे। हर एक को चार फांक में काट लेंगे। आप चाहे तो छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। ऐसे देखने में अचार सुंदर लगता है। इस तरह गाजर को भी काट लेंगे। अब दस बारह हरी मिर्च लेंगे, उसे बीच से चीरा लगा देंगे। देखिए इस तरह से चीरा लगाएंगे। देखिए इस तरह से मूली, गाजर, हरी मिर्च को काट लेना है। एक बर्तन में मैंने सभी को लिया है, उसमें एक बड़ा चम्मच नमक, थोड़ा हल्दी डाल देंगे और अच्छी तरह मिला देंगे। इसे दो घंटे के लिए छोड़ देंगे। तवे पर मसाला भूनेंगे। एक बड़ा चम्मच धनिया, उसी में एक बड़ा चम्मच जीरा भून लेंगे, उसे निकाल लेंगे। अब एक छोटा चम्मच मेथी भूनेंगे। अब उसी में दो बड़े चम्मच पीला सरसों, थोड़ा सा काला सरसों डालकर हल्का सा भुनेंगे, फिर निकाल लेंगे। सरसों को ज़्यादा नहीं भूनना है। एक बड़ा चम्मच सौंफ भुनेंगे। एक बड़ा चम्मच अजवाइन को भी थोड़ा सा भून लेंगे। अजवाइन को अलग निकाल लेंगे। एक छोटी चम्मच कलौंजी भी लेंगे। सभी मसाले ठंडा हो जाए तो सभी को मिक्सी में दरदरा पीस लेंगे। मसाला इस तरह दरदरा होना चाहिए। ये मसाला आप किसी भी अचार में डाल सकते हैं। अब मूली गाजर से पानी निकल आया है, इसे अच्छी तरह निकाल लेंगे। अब कढ़ाई में थोड़ा तेल गरम करेंगे। जब तेल गरम हो जाए तो गैस ऑफ कर देंगे और ठंडा होने देंगे। थोड़ा ठंडा हो जाए तो उसमें एक चम्मच हल्दी डालेंगे। हल्दी तेल में अच्छी तरह मिला लेंगे। फिर उसमें एक चम्मच देगी मिर्च डालकर मिला देंगे। जब गाजर मूली से अच्छी तरह पानी निकल जाए तो उसमें एक बड़ा चम्मच नमक डाल देंगे, चार बड़ा चम्मच पिसा मसाला, आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच कलौंजी और कढ़ाई में गरम किया हुआ तेल डालकर अच्छी तरह मिला देंगे। यदि इसे आप ज़्यादा दिन रखना चाहते हैं तो इसमें दो चम्मच विनेगर भी मिला देंगे, नहीं तो 10-15 दिनों के लिए रखना है तो बिना विनेगर भी बना सकती हैं। अब इसे अच्छी तरह मिला के एक कपड़े से ढककर दो दिन के लिए रख दें। बीच बीच में चलाते रहेंगे। दो दिन के बाद यह achar खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करें और इसे ज़रूर ट्राई करें।